हम सबी को ये याद रखना चाहिए कि सुप्रियूम कोट के मुख्या नयादी इस डॉक्टर डीवाई चंदर्चूड अपनी बेदाक इमिज और बिबाक राई के लिए जाने जाते हैं सुप्रियूम कोट में बतोर सीजी आई डीवाई चंदर्चूड अईसे कई फैसले दिये जो भारते नयाई पालिका के इत्यास में मील का पत्थर साबित होई सीजी आई हर आम आदमी की नयाई पालिका तक पहुंच को अपनी जिंदिगी का सबसे बड़ा मिशन मानते हैं हाली में सीजी आई चंदर्चूड ने का कि सारजनिकस्तान अकसर समाज में पहले से मौजूद सामाजिक असमानताओं को प्रत्विंबित करते हैं उन्होंने का कि नय बुन्यादी धांचे का निर्मार ना केवल वकीलों और नियाई दीशों के लिए अच्छा है बलकि इसका उतेश्य हमारे समाज के व्यापक वर्ग तक पहुंचना भी है सीजय चंद चूड अकसर ही सामाजिक मुद्दो पर बात करते रहते हैं साथ ही समाज में फैली असमानताओं को लेकर भी वह मुखर रहते हैं वह अकसर ही ऐसे मुद्दो पर अपनी राय रखते रहे हैं CGI चंदर्चूर ने एक बार फिर से समाज में फैली असमानता पर टिपनी की है CGI चंदर्चूर ने क्या क्या कहा आपको पूरी ख़बर विस्तार से बताएंगे लेकिन उसे पहले आप ये बताएं कि CGI चंदर्चूर के आने से क्या सुप्रियूं कोड मजबूत हुआ है और हाँ सच्चे और निश्पक्ष खबरों के लिए MS TV इंडिया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले इन मुद्धों पर की बात प्रदान नियादिश दिवाचंद चूर ने कहा हम सभी को ये याद रखना चाहे कि सारवजनिकस्तान अक्सर हमारे समाज में पहले से मौजूद सामाजिक असमानताओं को दर्शाते हैं हमारा बुनियादी धाचा कभी कभी भहिशकार के सूक्षम संकेतों को प्रतविम्बित करता है जैसे कि महिलाओं के लिए शोचालेओं की कमी जिसका मैंने पहले उलेक किया था दिव्यांगों के लिए रैंप, योवाव माताओं के लिए क्रेच और स्तन पान कराने की कमरे प्रतान नियादीश ने कहा कि ईसेवा केंद्रों पर ध्यान केंद्रित करने का कारण ये है कि भारत में अब भी इंटरनेट विबाजन है और हर किसी के पास इसकी पहुंच नहीं है उन्होंने कहा कि हर वकील के पास स्मार्टफोन नहीं है और हर नागरी के पास करना होगा इस कारेकम में उच्चितन नयायले के न्यायदीश न्यायमूर्थीsi पीएस नरसिमा न्यायमूर्थीएस भट्टि न्यायमूर्थी पीवी